तो यार Love and Thunder का फर्स्ट ऑफिशियल ट्रेलर आ चुका है एंड यार पहली बार मैं थॉर से ज्यादा क्रिश्चियन बेल के कैरेक्टर के लिए एक्साइटेड हूँ एंड सिंस वो इस मूवी में है तो ऑब्वियसली मैं एक अच्छा स्टोरी लाइन भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। चलो अब अपने फीलिंग्स को यहाँ ना निकालते हुए इसके ब्रेकडाउन में डुबकी लगाते हैं, क्योंकि इसमें कई सारे डिटेल्स एंड कॉमिक बुक से रेफरेंसेस हैं। सबसे पहला शॉट तो वहीं का है जहां थॉर मेडिटेट कर रहा था एंड कॉर्ग इसी थॉर की स्टोरी इन लोगों को सुना रहा है। आप क्लियरली पीछे वही ट्री स्पॉट भी कर सकते हो जिसके नीचे थॉर मेडिटेशन कर रहा था। एंड रही बात कि ये लोग कौन हैं, तो इनकी भी बहुत ही यूनिक स्टोरी लाइन है। तो ये जो पूरा लोकेशन है वो इंडिगार प्लेनेट है, जहाँ कॉमिक्स में भी ऐसे ही नीले एलियंस रहते थे। वहाँ हुआ क्या था कि इस प्लेनेट के गॉड्स, जिन्हें स्काई लॉर्ड ऑफ इंडिगार बोला जाता था, उन्हें गॉर द गॉड बुचर ने मार दिया था। And as shown in trailer कुछ टाइम के लिए यहाँ थॉर भी आया था। तो हाँ, कह सकते हो कि इस प्लेनेट के gods Gorr the god butcher के विक्टिम थे। वैसे आपने ये भी नोटिस किया होगा कि इस प्लेनेट पे थॉर के साथ गार्डियंस भी आएंगे। देन इस शॉट में हमें न्यू एसगार्ड दिखता है, जहां आप ये शिप देख सकते हो, जिसके बारे में मैंने पहले ही बताया था कि इस शिप को टूथ नैशर एंड टूथ ग्राइंडर चलाते हैं। आप नेक्स्ट शॉट में ही इन दोनों बकरी को स्पॉट भी कर सकते हो। वैसे यहाँ थॉर रैवेजर थॉर से दूसरे लुक में ट्रांसफॉर्म भी होता है। एंड पीछे देखकर मुझे तो ऐसा ही लगा कि ये सकार प्लेनेट होगा, जो कि थॉर रैग्नारॉक में दिखा था। भाई इतना कचरा वहीं होता है। इफ आपको नहीं पता तो बता दूं कि रैवेजर थॉर का ये जो लुक है रेड जैकेट वाला, वो भी सीधा कॉमिक बुक से उठाया गया है। देन हम देखते हैं थॉर को एक्सरसाइज करते हुए एंड यहाँ जो इसका लुक है वो टॉम हैंक्स के फॉरेस्ट गंप के लुक से लिया गया है, जो कि मेरी one of the favourite movie है। वैसे शायद आपको पता ही होगा कि इसी मूवी का ऑफिशियल रीमेक यहाँ आमिर खान कर रहे हैं लाल सिंह चड्ढा नाम से। यहाँ इफ थॉर के कैप पे ध्यान दोगे तो उस पे स्ट्रॉन्गेस्ट अवेंजर लिखा है, जिसके बारे में मैंने पिछले ब्रेकडाउन में भी बताया था। देन ये शॉट मुझे बहुत सही लगा। आप लिटरली देख सकते हो कि थॉर गार्डियंस के शिप बेनेटर से एक्सरसाइज कर रहा है, जो कि लिटरली थॉर के ट्रू पावर्स को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट करती है। भाई बेनेटर शिप इतना पावरफुल है कि एक गैलेक्सी से दूसरे गैलेक्सी कुछ सेकंड्स में ही पहुंच सकता है एंड उसे रोकना इम्पॉसिबल। यहीं पे अगेन हमें वही जेन फॉस्टर की फीमेल थॉर या फिर माइटी थॉर को दिखाया जाता है, जहां वो थॉर के टूटे हुए म्योनिर का यूज कर रही है। देन हम थॉर को उसके न्यू कॉस्ट्यूम एंड हेलमेट में पूरी तरह से शॉक देखते हैं। एंड यार यहाँ पे मैं अपना ऑनेस्ट रिएक्शन दूं तो मुझे सब सही लग रहा था, बस ये थॉर का हेलमेट कुछ ज्यादा ही बेकार लगा। पर एनीवेज मार्वल को टॉयज एंड एक्शन फिगर बेचना होता है, तो इसीलिए वो एक ही मूवी में सेम कैरेक्टर के डिफरेंट लुक्स देते रहते हैं। देन इस वाले शॉट में मुझे पहले तो लगा कि ये वैल्करी होगी, बट ध्यान से देखने से पता चलता है कि नहीं, ये माइटी थॉर ही है, जो कि वैल्करी के घोड़े एरागॉन को राइड कर रही है। एंड आगे ट्रेलर से भी पता चलता है कि भाई दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स बन चुके हैं। देन आता है ये वाला सीन जो कि सीधे बॉलीवुड से उठाया गया है। जेन बोलती है कि उनके मिले हुए कितने दिन हो गए, तीन चार साल, जिसपे थॉर बोलता है आठ साल सात महीने छह दिन। <laughs> अब यार मानो या ना मानो, but Shahrukh Khan did it first.
पंद्रह साल चार महीने दस दिन।
जोक्स अपार्ट, जेन और थॉर के इस इंटरेक्शन से ये पता चल जाता है कि थैनोस के स्नैप में जेन फॉस्टर भी ब्लिप हुई थी, मतलब वो भी धूल बन गई थी। नहीं तो यार जेन तीन चार साल बोल रही है एंड थॉर आठ साल बोल रहा है। ऑब्वियसली किसी को भी टाइम का इतना कंफ्यूजन नहीं हो सकता अनलेस एंड अनटिल वो कैरेक्टर पांच साल के लिए गायब हो गया हो। देन हमें ओलंपिया दिखाया जाता है जहां ज़्यूस है। इस लोकेशन पे Thor, Korg, Valkyrie and Jane साथ में रहेंगे एंड मोस्ट प्रोबेबली वो यहाँ ज़्यूस को गौर की वार्निंग देने आएंगे एंड उसके बारे में पता लगाने पहुंचेंगे। ट्रेलर देख के तो ऐसे ही लगा कि वो पहले यहाँ सीक्रेटली आएंगे दूसरे गॉड्स का पता लगाने के लिए एंड इसी के बाद ज़्यूस को उनकी आइडेंटिटी पता चल जाएगी एंड फिर शायद ज़्यूस थॉर को गौर के बारे में कुछ डिटेल्स दें। वैसे यहाँ आप देख सकते हो कि थॉर की जो शिप है वो बाइफ्रॉस्ट के पावर को हार्नेस कर रही है और उसी से वो ट्रैवल कर पा रहा है एंड ऐसा वो ऑब्वियसली स्टॉर्म ब्रेकर के थ्रू कर सकता है। यार यहाँ आप क्लियरली देख सकते हो कि वो स्टॉर्म ब्रेकर का किसी गियर की तरह यूज कर रहा है। आई थिंक इन्फिनिटी वॉर के टाइम से ही सब जानते हैं कि भले ही अब एसगार्ड नहीं है बट स्टॉर्म ब्रेकर फिर भी बाइफ्रॉस्ट के पावर को हार्नेस कर पाता है, जिससे कि थॉर नाइन रेल्म्स में कहीं भी ट्रैवल कर सकता है। इसके बाद हमें फर्स्ट लुक मिला क्रिश्चियन बेल के गौर का। अब लुक पे रिएक्ट करूं तो मुझे यार सही लग रहा है, मैं बिल्कुल डिसअपॉइंटेड नहीं हूं, क्योंकि यार मैं श्योर हूं कि इफ ये लोग कॉमिक एक्यूरेट लुक यूज करते हैं तो सब इसे गौर द गॉड बुचर की जगह लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट बुलाते हैं। तो हाँ, मुझे लगता है कि कॉमिक लुक फॉलो ना करके इन्होंने सही किया। फिर भी इस फर्स्ट लुक पे तुम लोगों के क्या रिएक्शन है कमेंट जरूर करना। वैसे यहाँ गौर के डायलॉग से ही पता चल जाता है कि इसकी ओरिजिन को यहाँ कॉमिक बुक से सिमिलर रखने की कोशिश की गई है। इसके ओरिजिन पे मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, सजेस्ट करूंगा कि वो जरूर देखना तो ये मूवी और अच्छे से समझ आएगी। गौर की इस वाले शॉट में आप उसके पीछे बहुत सारे टेंटिकल्स जैसा कुछ देख सकते हो जो कि वेनम की याद दिलाता है। कॉमिक बुक्स में तो ऐसा हुआ था कि नल गॉड ऑफ सिम्बियोट्स इसके साथ कंबाइन हो गया था, जिससे कि इसमें बहुत सारे सुपर पावर्स आए थे, साथ ही ऑल ब्लैक निक्रोसॉट भी, जो हमने ट्रेलर में भी देखा। तो लेट्स सी कि यहाँ ये लोग वेनम का कनेक्शन दिखाते हैं या फिर इसके सुपर पावर्स का सोर्स ही चेंज कर देते हैं। पर्सनली मुझे लगता है कि भले ही वेनम डायरेक्टली ना दिखाया जाए बट वेनम के गॉड मतलब सिम्बियोट्स के गॉड नल को दिखाया जा सकता है। देन आता है ये वाला शॉट जो कि डायरेक्टली कॉमिक बुक्स के पेजेस से उठाकर आपको दे दिया गया है। ये गॉड है फेलिगर द बहीमत, जिसको कॉमिक्स में भी गौर नहीं मारा था। एंड जब गौर का पता लगाने के लिए थॉर मरे हुए गॉड्स को ढूंढ रहा था तब जाकर उसे इसकी बॉडी मिली थी। देन आता है ये एक्शन सीन माइटी थॉर का, जो कि मुझे तो बहुत कूल लगा, जहां आप क्लियरली देख सकते हो कि म्योनिर के टुकड़ों का यूज करके वो एक ही बार में मल्टीपल लोगों को मारती है, विच ऑल्सो मीन्स कि ये म्योनिर के टुकड़े आपस में परमानेंटली नहीं जुड़े हैं, बल्कि किसी तरह के फोर्स से वो एक साथ में हैं और जरूरत पड़ने पे अलग-अलग भी हो सकते हैं। वैसे क्लियरली ये लोकेशन ओलंपिया है एंड मेरा गेस है कि जैसा फाइट रैग्नारॉक में एंटरटेनमेंट के लिए कराया जा रहा था वैसे ही कुछ सिमिलर ज़्यूस इनसे ओलंपिया में भी करवा रहा है। आप पीछे यहाँ थॉर को भी स्पॉट कर सकते हो एंड क्लियरली यहाँ कई और लोग बैठकर ये फाइट एंजॉय कर रहे हैं। वैसे इस वाले शॉट में थॉर को आप एक शाइनिंग सा रोप यूज करते देख सकते हो, जो कि काफी सिमिलर है वंडर वुमन के लासो ऑफ ट्रुथ से। एंड आपको पता ही होगा कि डीसी में वंडर वुमन का फादर कोई और नहीं बल्कि खुद ज़्यूस है। अब देखो कंफ्यूज मत हो जाना, अभी तक मार्वल एंड डीसी का क्रॉसओवर नहीं हुआ है, पर हाँ थॉर, ज़्यूस या फिर जितने भी मिथोलॉजिकल गॉड्स के कैरेक्टर हैं वो डीसी एंड मार्वल दोनों में ही एग्जिस्ट करते हैं, सिंस गॉड्स का कोई कॉपीराइट नहीं होता। देन यहाँ हम ऑल ब्लैक नेक्रोसॉर्ड की ट्रू पावर को देख सकते हैं। कॉमिक्स में भी ये सॉर्ड इतना ही ज्यादा पावरफुल था। एक बार तो नल ने इसके एक वॉर से सेलेस्टियल के सर को अलग कर दिया था, तो आप इसके पावर का अंदाजा लगा ही सकते हो। देन हमें कई शॉट्स मिलते हैं थॉर, गौर, वेलकरी, इन सब के फाइट का। वेलकरी क्लियरली यहाँ ज्यूस के थंडरबोल्ट का यूज कर रही है, विच मीन्स कि शायद Zeus is also dead. And इस लोकेशन का एम्बियंस देखकर साफ पता लग रहा है कि ये वही लोकेशन है जहां नेक्रोसॉर्ड के हेल्प से गौर सब कुछ डिस्ट्रॉय कर रहा था। क्या पता ऐसा भी हो सकता है कि ये लोकेशन ओलिम्पिया ही हो। एंड देखो ये वाला शॉट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रुको ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ। सबसे पहले तो इफ आप यहाँ जेन के पीछे कुछ स्टैचूज स्पॉट करोगे तो आप उआटू द वॉचर को देख सकते हो, जिसे रिसेंटली हमने व्हाट इफ में देखा था। देन लिविंग ट्रिब्यूनल भी यहाँ है, जिसका एक छोटा सा कैमियो हमें अभी रिसेंटली मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में मिला। एंड इवन लोकी के सीरीज में इसका easter egg भी था। देन लेडी डेथ भी यहाँ है, बाकी की तरह ये भी एक कॉस्मिक एंटिटी है एंड इसकी एंड थैनोस की लव स्टोरी बहुत ज्यादा पॉपुलर है कॉमिक्स में। देन यहाँ आप इन्फिनिटी को देख सकते हो एंड साथ ही इऑन को भी। सबको मिलाकर यहाँ जितने भी स्टैचूज हैं वो सब कॉस्मिक एंटिटीज हैं एंड मार्वल यूनिवर्स के क्रिएशन का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। एंड एज ऑलवेज ये ट्रेलर भी एंड होता है एक फनी सीन के साथ, जहां ज़्यूस के सामने थॉर रहता है एंड उसकी आइडेंटिटी रिवील करने के चक्कर में वो थॉर के कपड़े ही खोल देता है। बट इंटरेस्टिंगली यहाँ भी एक हिडन डिटेल है। इफ आप थॉर के बैक पे ध्यान दोगे तो क्लियरली वहाँ लोकी के हेलमेट का टैटू बना है। ऑब्वियसली एक तरह से यहाँ पे थॉर ने इन्फिनिटी वॉर में लोकी के सैक्रिफाइस को ट्रिब्यूट दिया है। तो हाँ यार, ये था मेरा ब्रेकडाउन। होप सो कि मुझसे कुछ मिस ना हुआ हो। फिर भी कोई डिटेल छूट गया है तो यार कमेंट कर देना, मैं पिन कर दूंगा। ओवरऑल ट्रेलर मुझे सही लगा एंड अभी तो ये एक फन लाइट हार्टेड मूवी ही लग रही है। जैसा थॉर रैग्नारोक था सेम वैसा ही, जिसे आप पॉपकॉर्न के साथ एंजॉय कर सकते हो। लेट्स सी मूवी आती है तो कैसी होती है। मैं रिकमेंड करूंगा कि अच्छे से समझने के लिए गौर की ओरिजिन वीडियो जरूर देखना, साथ ही जेन फॉस्टर की ओरिजिन भी। मैं फिर से न्यू वीडियो में सुनाई दूंगा। Till then be desi be nerd.